Hello and welcome back to my YouTube channel. तो आज हम जानेंगे कि बॉलीवुड के वो top 10 Star Kids कौन हैं जिनके लिए कहा जाता है कि उन्होंने खूबसूरत दिखने के लिए कोई plastic surgery करवाई है या उन्होंने कोई skinwhitening treatment या लिप फिलर्स और चिक फिलर्स करवाए हैं या अपना हेयर ट्रांसप्लांट ट्रीटमेंट करवाया है। तो नंबर 10 पर है nysa devgan. निशा अजय देवगन की बेटी है। आपने कई बार इनके वीडियोज और फोटोज सोशल मीडिया पर देखे होंगे। तो निशा के लिए कई बार ये खबरें आती है कि उन्होंने अपना skinwhitening treatment करवाया है। इसके साथ ही उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि उन्होंने अपनी plastic surgery भी करवाई है, जिससे उनकी नोज और चेहरा पहले से बहुत ही अलग नजर आता है। इसके साथ ही निशा की बॉडी और फेस को एक्टर janhvikapoor से भी कंपेयर किया जाता है। लेकिन आपको निशा और जानवी कितने सिमिलर लगते हैं उसे कमेंट्स में ज़रूर बताना। लेकिन उससे पहले बढ़ते आगे नंबर 9 की तरफ और नंबर 9 पर है शनाया कपूर। तो शनाया कपूर एक्टर संजय कपूर की बेटी है। शनाया भी जल्द ही करण जौहर के धर्मा प्रोडक्शन की फिल्म बेधड़क से बॉलीवुड में एंट्री करने वाली है। इसके साथ ही उन्होंने इससे पहले उनकी कजिन सिस्टर janhvikapoor की फिल्म गुंजन सक्सेना में एज अ एडी काम किया है। तो शनाया के लिए खबरें आती है कि उन्होंने अपने लिप्स को बड़ा दिखाने के लिए लिप फिलर्स का यूज़ किया है, because उनके पहले के फोटोज़ में उनके लिप्स अभी से थोड़े थिन नजर आते हैं, लेकिन अभी उनके लिप्स बड़े दिखाई देते हैं। इसलिए ये कहा जाता है कि उन्होंने अपने होठों को बड़ा दिखाने के लिए लिप फिलर्स का इस्तेमाल किया है। नंबर 8 पर है सुहाना खान। सुहाना खान एक्टर शाहरुख खान और इंटीरियर डिजाइनर गौरी खान की बेटी है। सुहाना भी जल्दी बॉलीवुड में डेब्यू करने वाली है। हाल ही में सुहाना खान एक फेमस ब्यूटी ब्रांड मेबलिन की ब्रांड एम्बेसडर भी बनी है। तो सुहाना जब से सोशल मीडिया पर एक्टिव हुई है और उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स को पब्लिक किया है, तब से ही उनके फोटोज़ और वीडियोस के कमेंट सेक्शन में और उनके डीएम्स में उनके फेस और कलर को लेकर उन्हें ट्रोल किया जाने लगा था। लेकिन इसके साथ ही उनके लिए ये भी कहा गया है कि उन्होंने भी skinwhitening treatment करवाया है और इसलिए वो अभी पहले से ज़्यादा फेयर दिखाई दे रही है। बढ़ते आगे नंबर 7 की तरफ और नंबर 7 पर है पलक तिवारी। पलक तिवारी एक्ट्रेस श्वेता तिवारी की बेटी है। पलक सबसे पहले हमें सिंगर हार्डी संधू के एक म्यूजिक वीडियो बिजली में नजर आई थी। इसके बाद पलक ने सलमान खान की फिल्म अंतिम में एज असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया था और अब हाल ही में वो हमें किसी का भाई किसी की जान फिल्म में नजर आई थी। तो पलक के लिए कहा जाता है कि उन्होंने भी अपने होठों को थोड़ा बड़ा दिखाने के लिए लिप फिलर्स करवाए हैं। कई बार उनके पुराने फोटोज और अभी के फोटोज का कंपेयर किया जाता है और कहा जाता है कि पलक के पहले के फोटो में उनके लिप्स थोड़े थिन नजर आते थे और अभी उनके लिप्स पहले से बिल्कुल ही डिफरेंट लग रहे हैं। नंबर 6 पर है खुशी कपूर। खुशी कपूर एक्ट्रेस श्रीदेवी और डायरेक्टर बोनी कपूर की बेटी है। खुशी कपूर भी जल्द ही बॉलीवुड में डेब्यू करने वाली है, लेकिन उससे पहले ही खुशी के Looks को लेकर सोशल मीडिया पर काफी बातें कही जाती है कि उनका फेस पहले से बिल्कुल ही बदल चुका है। खुशी के ट्रांसफॉर्मेशन ने सबको हैरान कर दिया था और इसके साथ ही ये सोचने पर मजबूर कर दिया था कि आखिर उन्होंने किया क्या है।
खुशी कपूर के लुक में आए इस चेंज को देखकर कुछ लोगों का कहना है कि उन्होंने plastic surgery करवाई है, तो वहीं कुछ का कहना है कि उनकी नोज़ भी पहले से डिफरेंट लग रही है और अपनी नोज़ को शार्प दिखाने के लिए उन्होंने कुछ प्रोसीजर्स करवाए हैं। अब बढ़ते आगे नंबर 5 की तरफ, लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो नंबर 5 पर है श्रुति हसन। एक्ट्रेस श्रुति हसन कमल हसन और एक्ट्रेस सारिका की बेटी है और श्रुति हसन उन एक्ट्रेसेस में से है जिन्होंने ओपनली ये एक्सेप्ट किया है कि उन्होंने plastic surgery, नोज जॉब और ऐसे ट्रीटमेंट्स करवाए हैं। श्रुति ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि मैंने मेरी नोज सर्जरी अपनी चॉइस से करवाई है क्योंकि उनकी नोज टूट गई थी और उन्हें जिस तरह से उनकी नोज दिख रही थी वो अच्छा नहीं लग रहा था एंड that's why उन्होंने अपनी चॉइस से नोज सर्जरी करवाई थी। इसके साथ ही आगे श्रुति हसन ने कहा था कि उन्हें ऐसे कमेंट्स भी आते थे कि your face is very western and it's very sharp, और कंटिन्यूसली ऐसे कमेंट्स सुनने के बाद उन्होंने अपने फेस पर कुछ टेम्परेरी प्रोसीजर्स भी करवाए थे और वो इन सब चीज़ों को लेकर काफ़ी ओपन है। इसके साथ ही श्रुति हसन ने अपने एक इंटरव्यू में ये भी कहा है कि अगर कोई एक्ट्रेस आपको कह रही है कि उन्होंने ये सब नहीं करवाया है तो वो झूठ बोल रही है क्योंकि लोगों के चेहरे इतने नहीं बदलते हैं। बढ़ते आगे नंबर 4 की तरफ और नंबर 4 पर है आलिया भट्ट। आलिया भट्ट डायरेक्टर महेश भट्ट और एक्ट्रेस सोनी राजदान की बेटी है और आलिया आज के टाइम की पॉपुलर एक्ट्रेसेस में से एक है। आलिया ने 2012 में आई film student of the year से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। ऑडियंस ने आलिया को काफ़ी पसंद किया है। आलिया के लिए इससे पहले कभी भी ऐसी खबरें नहीं आई थी कि उन्होंने अपने फेस पर या बॉडी पर कोई सर्जरी या ट्रीटमेंट करवाया है, लेकिन कुछ मंथ्स पहले सोशल मीडिया पर आलिया की कुछ फोटोज और वीडियोस काफ़ी सर्कुलेट किए जा रहे थे। इसमें उनकी नोज काफ़ी थिन और शार्प दिखाई दे रही थी और आलिया की उन फोटोज और वीडियोस को देखने के बाद कई लोगों का कहना था कि आलिया ने अपनी नोज और face surgery और बोटॉक्स ट्रीटमेंट करवाया है। नंबर 3 पर है करिश्मा कपूर। करिश्मा कपूर कपूर फैमिली से, ये तो हम सब जानते हैं। करिश्मा को उनके समय की इवन अभी के टाइम की भी सबसे खूबसूरत एक्ट्रेस कहा जाता है, लेकिन कहते हैं कि एक्ट्रेस करिश्मा कपूर ने भी अपने फेस में कुछ चेंजेस करवाए हैं। उन्होंने अपने लिप्स और नोज पर कुछ एडजस्टमेंट करवाए हैं जिससे उनका फेस थोड़ा डिफरेंट लगे। इसके साथ ही कहा जाता है कि एक वक्त आने पर एक्ट्रेसेस अपने फेस से रिंकल्स यानी कि झुर्रियाँ हटाने के लिए बोटॉक्स इंजेक्शंस लगवाती है और करिश्मा के लिए भी कहा गया है कि उन्होंने भी ऐसे बोटॉक्स ट्रीटमेंट करवाए हैं, इसीलिए उनकी स्किन 49 साल की उम्र में भी इतनी यंग और ब्यूटीफुल दिखाई देती है। अब नंबर 2 पर है रणबीर कपूर। तो रणबीर कपूर भी कपूर फैमिली को बिलोंग करते हैं तो हाल ही में रणबीर फादर बने हैं और उनकी फिल्म इस साल आई थी तू झूठी मैं मक्कार। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ग्लैमर वर्ल्ड में फीमेल एक्ट्रेसेस पर ही अट्रैक्टिव और खूबसूरत दिखने का प्रेशर नहीं होता, बल्कि मेल एक्टर्स को भी अपनी बॉडी और Looks को मेंटेन रखना पड़ता है। इसलिए कई बार मेल एक्टर्स भी अपने फेस और बॉडी पर ऐसे ट्रीटमेंट्स और plastic surgery या प्रोसीजर्स करवाते हैं। लेकिन मेल एक्टर्स के लिए कहा जाता है कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये देखा जाता है कि उनके बाल एक वक्त आने पर थिन होने लगते हैं और धीरे धीरे करके उनके बाल झड़ने लगते हैं, जिससे उनकी हेयर लाइन दिखाई देने लगती है। और उसे छुपाने के लिए कई male actors hair transplant treatment का सहारा लेते हैं। वैसे ये कहा जाता है कि रणबीर कपूर ने भी हेयर ट्रांसप्लांट ट्रीटमेंट करवाया है, क्योंकि उनके पहले के फ़ोटोज़ में उनके हेयर कुछ अलग नज़र आते थे और अभी उनके हेयर कुछ अलग दिखाई देते हैं। इसीलिए कुछ समय पहले रणबीर के लिए भी ये खबरें आई थी कि उन्होंने भी अपना हेयर ट्रांसप्लांट ट्रीटमेंट करवाया है। अब बढ़ते आगे नंबर 1 की तरफ और नंबर 1 पर है जाह्नवी कपूर। एक्टर जाह्नवी कपूर एक्ट्रेस श्रीदेवी और डायरेक्टर बोनी कपूर की बेटी है। जाह्नवी को भी कई बार उनके अभी के Looks और पहले के Looks को लेकर कंपेयर किया जाता है। कहा जाता है कि जाह्नवी ने भी अट्रैक्टिव और ग्लैमरस दिखने के लिए ऐसे कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट्स करवाए हैं। कई बार ये कहा जाता है कि जाह्नवी पहले बिल्कुल अलग दिखाई देती थी और अब बिल्कुल ही अलग दिखाई देती है। कुछ लोगों का कहना है कि उन्होंने खूबसूरत दिखने के लिए ऐसे कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स और सर्जरीज का सहारा लिया है। इसके साथ ही ये भी कहा जाता है कि उन्होंने अपनी नोज सर्जरी भी करवाई है, क्योंकि पहले जाह्नवी की नोज अलग दिखाई देती थी, लेकिन अभी उनकी नोज उनके पहले की फोटोज से बिल्कुल अलग दिखाई देती है। तो इसी के साथ at the end according to me किसी के भी प्लास्टिक सर्जरीज, कॉस्मेटिक प्रोसीजर और ऐसे ट्रीटमेंट करवाने के डिफरेंट डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है किसी ने मजबूरी में ऐसे ट्रीटमेंट करवाए हो, या फिर किसी ने अपनी चॉइस से ये प्रोसीजर्स करवाए हो, या फिर ये भी हो सकता है कि उन्होंने कोई सर्जरीज करवाई ही ना हो। ये बस उम्र के साथ उनकी फेस और बॉडी में ऐसे चेंजेस आए हो सकते हैं। रीजन कुछ भी हो सकता है, बट I think अगर किसी ने ऐसे ट्रीटमेंट्स करवाए भी है तो वो उनकी चॉइस है, उन्हें उनके लिए वो सही लगा होगा इसलिए उन्होंने उसे किया होगा। लेकिन अगर आप ऐसी ग्लैमरस एक्ट्रेसेस और एक्टर्स को फोन्स और टीवी में देखकर ऐसा सोचते हो कि आपको भी उनके जैसा दिखना है या आप खुद को उनसे कंपेयर करते हो, तो ऐसा मत कीजिए, क्योंकि वो भी रियल में नॉर्मल लोगों की तरह ही दिखाई देते हैं। जस्ट because उन्हें वो करना पड़ता है इसलिए वो उसे करवाते हैं, नहीं तो खुद को बदलना किसे पसंद होता है। सेलिब्रिटीज़ ऐसी चीज़ें खुद पर करवाते हैं, लेकिन हो सकता है कि बाद में उन्हें इसे करवाने का रिग्रेट भी होता होगा, लेकिन तब तक वो उसका कुछ नहीं कर पाते। तो इसीलिए आप सब ऐसे किसी से भी इन्फ्लुएंस होकर खुद की बॉडी पर यह सब करवाने का डिसीजन मत लेना जब तक आप एक मैच्योर इंसान ना बन जाओ। तो इसी के साथ I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पे क्लिक कीजिए।
और इन सेलिब्रिटीज़ की इन प्लास्टिक सर्जरीज और कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट्स को लेकर आपकी क्या ओपिनियंस या राय है उसे कमेंट्स में ज़रूर बताना। Thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में।